Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City. This video is about Overseas District 2, Executive District 2 और जो मेन 400 फीट वाइड बुलेवर्ड बन रहा है उसके हवाले से है। इनफैक्ट इस पूरी वीडियो में कोई स्पेसिफिक ब्लॉक या स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट नहीं है। ये ओवरऑल जो लैंड का काम हो रहा है, यानी जो बेसिक अर्थ वर्क है जिसे इनिशियल कटिंग फिलिंग कहते हैं, उस हवाले से है। और इस पार्ट में आपको तीन मैप, सबसे पहले आपको लोकेशन पे गाइड करता हूँ मैप पे कि हम इस वक्त किस जगह पे इनिशियली जो पार्ट स्टार्ट हुआ है किस जगह से है और उसके बाद जो पार्ट ऐड होगा वो कौन सी जगह से होगा। तो सबसे पहले मैं आपको मैप पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो अगर स्क्रीन पे Capital Smart City का मास्टर प्लान देख सकते हैं और जो मैंने इससे पहले साइट वाइज वीडियो बनाई है जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनको सबको मैंने मार्क किया है। आज की जो वीडियो बेसिकली वो इस साइट के हवाले से है, यानी जो मोटरवे के साथ साथ एडजेसेंट एरिया है जहाँ पे इनिशियल बेसिकली अर्थ वर्क हो रहा है, जो कटिंग और फिलिंग वाला काम है, जो आगे आपको मैं पंद्रह मिनट या दस मिनट की वीडियो, काफ़ी लंबी वीडियो है। तो अगर आपके plot overseas two, executive two या उस साइड पे है जहाँ पे अभी बैलेटिंग नहीं हुई, तो आप ये वीडियो एंड तक देखिएगा तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे कि यहाँ पे ओवरऑल जो development है वो किस फेज़ में हो रही है और क्या बेसिक प्रोसीजर है development का। जैसे बहुत सारे लोगों ने सवाल किया था कि जो इनिशियल प्राइम की ब्लॉक लॉन्च हुआ है तो प्राइम में पहले काम शुरू कर दिया है, तो मैंने एक रीज़न दी थी, प्राइम एक छोटा ब्लॉक है, ये वाला जो पार्ट है काफ़ी बड़ा पार्ट है। ये यहाँ से आप देखें यहाँ तक तो एक बहुत बड़ा पार्ट है लैंड का जिसने अभी डेवलप होना है। तो प्राइम का एक बहुत छोटा सा पार्ट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक वाला पार्ट है जो प्राइम में लॉन्च होना है। बहरहाल सबसे पहले देखते हैं जी ये वाला जो पार्ट है ये लोकेट एक्चुअली साइट फुटेज में कैसे करता है। अगर आप देखें इसको विदाउट मैप तो ये वीडियो बेसिकली इस पार्ट का है। इनिशियली जो मैं स्टार्ट करूँगा ड्रोन को, मैं यहाँ से फ्लाई करूँगा इस पार्ट से और मैं ये वाले सारा पार्ट रिकॉर्ड करूँगा। अब इसमें मैं आपको जूम आउट करके दिखाता हूँ, जो ये वाला पार्ट है जो overseas district one block L के सामने वाला पार्ट, यानी कि जो ये वाला पार्ट बनता है, मैं आपको मैप पे दोबारा दिखाता हूँ। इस वाले पार्ट के जो ऑपोजिट साइड पे यहाँ और यहाँ पे जो ब्लॉक है, इस ब्लॉक का नाम है डॉक्टर्स इनक्लेव। और इस पार्ट में अभी फॉर the time being जो बेसिक लेवलिंग का काम होता है वो किया जा रहा है। तो अगर देखा जाए इस पूरे पार्ट में कि ओवरऑल development के स्टेटस को, तो यहाँ पे सिर्फ कटिंग और फिलिंग के अलावा कोई दूसरा काम नहीं हो रहा। इनिशियली जैसे मैंने एक्सप्लेन किया कि ये चार साइड्स हैं, यानी इनिशियल पार्ट में आपको मैं ये वाला पार्ट, मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी साइड सिक्स की जो ओवरसीज़ टू की थी, तो वो आपको वीडियो वो लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेक कर लें। क्योंकि ओवरसीज़ टू से मुराद ये कि ये एरिया का मैप नहीं आया तो हम सिर्फ अज्यूम करते हैं कि यहाँ पे ये होगा। एग्जैक्ट मैप जब लॉन्च होगा तो मैं प्रेफर करता हूँ कि जो भी चीज़ बने वो ऑथेंटिक बने, तो इसलिए मैंने अभी उसको कोई स्पेसिफिक नाम नहीं दिया। तो ये वाला पार्ट है डॉक्टर इनक्लेव का और इस पार्ट में भी कटिंग और फिलिंग वाला काम हो रहा है। अब बात करते हैं जी ये एंडिंग वाले पार्ट पर, यानी जो ये वाला पार्ट आपको नज़र आ रहा है मोटरवे के बिल्कुल साथ साथ, इस वाले पार्ट पर, इस पूरे पार्ट पर देखा जाए, अगर मैं यूँ अगर मार्क कर सकूँ ये वाले पार्ट पे, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पीड से काम हो रहा है, जिसकी आप आपको वीडियो में देख लेंगे तो आपको काफ़ी हद तक आइडिया मिल जाएगा। इस वक्त हमने स्क्रीन पे capital smart city overseas district two slash executive two plus main four hundred feet road उस वाले एरिया का काम देख सकते हैं। और जो मैंने पीछे बैकग्राउंड में मार्क किया है ये overseas district one block C में मस्जिद बनने वाली मस्जिद है।
और इसके लेफ़्ट साइड पे अभी जो आगे आप कुछ एक मकान नज़र आ रहा है, वाइट कलर का छोटा सा कमरा नज़र आ रहा है, उसके लेफ़्ट साइड पे जो एरिया ये है डॉक्टर्स इनक्लेव, जो कि OVERSEAS DISTRICT 2 में फॉल करेगा। और इस पे भी जो कटिंग और फिलिंग वाला काम है काफ़ी स्पीड से जारी है। जो आपको नीचे लेफ्ट साइड पे जहाँ पे कुछ मशीन्स नज़र आ रही हैं, ये 400 फीट वाइड जो रोड है उसका एरिया है और 400 फीट वाइड रोड के ऑपोजिट साइड पे या पीछे वाली साइड पे ये सारा डॉक्टर एनक्लेव और ओवरसीज़ 2 की प्रीमिसेस बनती हैं। फॉर द टाइम बीइंग गाड़ी पे वहाँ जाना मुश्किल था काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि मेरी गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा कम है, तो वहाँ पे जाने के लिए गाड़ी काफ़ी ज़्यादा नीचे लगती है, तो इसलिए मैं जा नहीं सका वहाँ पे। बहरहाल मैं ड्रोन से ट्राई करूँगा कि जितना पॉसिबल हो सके सारा एरिया कवर किया जा सके। तो इसमें जितनी आपको लेफ्ट साइड पर लैंड नज़र आ रही है 400 फीट के लेफ्ट साइड वाली, ये सारी OVERSEAS DISTRICT 2 कह लें या एग्जीक्यूटिव 2 कह लें, for the time being map नहीं लॉन्च हुए। और इससे जो इस तरफ वाला एरिया है ये सारा Executive Block ए का एरिया है, जो गोल्फ कोर्स के साथ एडजेसेंट है, और जिसके लेफ्ट साइड पर जो इस, इस ब्लॉक ए के लेफ्ट साइड पर जो ब्लॉक है उसका नाम है Executive Block बी, जिसका पोजेशन दिसंबर 2020 में हैंड ओवर कर दिया जाएगा, जिसकी मैंने 2-3 साइट्स पहले भी एक वीडियो बनाई है, आप उसको चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अगर बात करें वो पीछे वाले साइड पे जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्दो गुबार नज़र आ रहा है, तो ये वाला जो पार्ट बनता है ये बनता है जो मोटरवे के साथ साथ एरिया है। अभी अगर आप लेट से मोटरवे से विजिट करते हैं स्मार्ट सिटी को, तो जब आप मेन ठलियाँ इंटरचेंज क्रॉस करेंगे, उस ठलियाँ इंटरचेंज के बाद एग्जैक्ट 11.2 किलोमीटर के डिस्टेंस पे ठलियाँ इंटरचेंज से जो पीछे जहाँ पे एफ डब्ल्यू का बोर्ड लगा हुआ है मूरत के पास, तो वहाँ से आपको 11.2 किलोमीटर के डिस्टेंस पे ये वाला एरिया नज़र आएगा, जिसका आपको मोटरवे से भी विटनेस कर सकते हैं कि यहाँ पे जो बेसिक अर्थ वर्क है वो किस तरह से हो रहा है। ये फुटेज मैंने रिकॉर्ड की है ऑलमोस्ट 355 फीट की हाइट से, तो आपको अगर लेट से मशीनरी है वो साइज़ छोटा छोटा नजर आ रहा हो तो इसका मतलब ये नहीं साइड पे मशीनरी काम नहीं कर रही, इसका मतलब ये काफ़ी हाइट से रिकॉर्ड किया क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा एरिया है, तो इसको वैसे कवर करना या ड्रोन को अगर आप नीचे उड़ाएँ यानी लेस एल्टीट्यूड पर उड़ाएँ तो उसको कवर करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। रही बात कि अभी इसके पोजेशन के हवाले से और इसकी बैलेटिंग के हवाले से बहुत सारे लोग ये सवाल कर देंगे कि इसका पोजेशन कब आएगा और इसकी बैलेटिंग कब होगी। तो पोजेशन तो इसका अभी अनाउंस नहीं किया गया कब आएगा, और for the time being overseas 1 के 6 सेक्टर्स हैं जिनका पाँच सेक्टर्स हैं सॉरी, जिनका सेक्टर अभी पोजेशन आ रहा है, जिनमें A B C D E तक हैं, जिनको अप्रैल तक मुकम्मल हैंड ओवर कर दिया जाएगा उनके ओनर्स को जिन्होंने प्लॉट बाय किए थे बैक इन 2018। जहाँ तक बात है ब्लॉक 2 के पोजेशन का, तो इसकी जब बैलेटिंग होगी, यानी बैलेटिंग होगी इसकी जनवरी से लेकर मार्च वाले क्वार्टर में 2021 में जब इसकी बैलेटिंग होगी तो उस वक्त इसका मैप लॉन्च किया जाएगा। तो मैप के एग्जैक्ट बाद तब आपके टेंटेटिव टाइम भी दिखाया जाएगा कि कौन कौन से ब्लॉक हैं इसमें और किस ब्लॉक में, जैसे लास्ट ईयर जब बैलेटिंग हुई थी तो उसमें बताया गया था कि कितने ब्लॉक्स हैं और उस ब्लॉक में किस ब्लॉक में कितनी परसेंटेज में काम हो गया है। फॉर एग्जाम्पल मार्च अप्रैल में दिखाते हैं कि जी लेट से जी OVERSEAS DISTRICT 2 block C का या ब्लॉक ए का या ब्लॉक के का या what ever the case में भी जिस भी ब्लॉक का वो दिखाएंगे कि जी इतना 60-70% पोजेशन हो गया है, तो उस 60-70% का मतलब होगा कि अगले 6 से 8 महीने में उस एरिया को मुकम्मल डिलीवर कर दिया जाएगा। अभी आगे जाकर मैं मोटरवे की फुटेज भी ऐड करूंगा कि जहां से आपको OVERSEAS DISTRICT 2 या एग्जीक्यूटिव 2 के लेफ्ट साइड पे सारी मोटरवे एम टू जो कि Islamabad से लेकर लाहौर की तरफ मोटरवे है वो भी देख सकेंगे। फॉर द टाइम बीइंग ये वाला जो पार्ट है ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी डिप्रेशंस हैं। अब ये भी सवाल हो सकता है कि इतनी बड़ी खाइयाँ हों तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कैसे होगी। तो सोसाइटी ने इसमें जब अब तक जो मैंने मैप फॉलो किया, जो आप सोसाइटी की साइट पर जाएँ तो वहाँ पे आप मार्केटिंग वालों से क्या क्या साइट पर मैप देख भी सकते हैं। तो इस मैप के मुताबिक जहाँ जहाँ पे डिप्रेशंस हैं, क्योंकि मैं साइट को तीन साल से फॉलो कर रहा हूँ, यहाँ पर रेगुलर जा रहा हूँ, तो जहाँ जहाँ पे डिप्रेशंस हैं आया वहाँ पे या तो मेन रोड गुजर रहे हैं या उसकी जगह वहाँ पे कमर्शियल प्लॉट्स हैं। जो बड़े कमर्शियल होंगे को ब्लू बड़े बड़े बॉक्सेस नजर आएंगे मैप पे, वो बड़े कमर्शियल जो होंगे वो ये डिप्रेशन वाले पार्ट में आएंगे। उसकी वजह ये है कि जो कमर्शियल्स हैं उनके लिए वैसे भी आपको फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी फीट डिपेंड करता है कि आपका प्लॉट किस जगह पे है, तो आपको हाइट करनी उसमें ऐड करना पड़ता है उसके, यानी कि उसको डिगिंग करनी पड़ती है। तो डिप्रेशन वाले प्लॉट में लेट से कमर्शियल प्लॉट आते हैं तो ऑटोमेटिकली उससे आपको क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पे वहाँ पे रेजिडेंशियल प्लॉट्स तो नहीं होंगे, क्योंकि रेजिडेंशियल प्लॉट के लिए बहुत बड़ा एरिया चाहिए होता है। तो उस बड़े एरिया की यानी कि लेट से तीन सौ प्लॉट भी हैं तो उसके लिए एक बड़ा आपको पार्ट चाहिए जहाँ से आप कनेक्ट कर सकें। इस वक्त जो मैंने मार्क किया हुआ टॉप पे वो एक ब्रिज की एक स्लैब नजर आई होगी, जहाँ पे एक बोर्ड भी लगा हुआ है, तो वो मेट्रो एम टू के ऊपर ब्रिज है जो दो साइड को कनेक्ट करता है मोटरवे की। और इसके लेफ्ट साइड पे जो आप बोर्ड के बिल्कुल लेफ्ट साइड पे जो एरिया मैंने दोबारा मार्क किया है, ये वाला सारा एरिया जो बनता है ये ओवरसीज़ टू वाला ही प्रीमिसेस है जिसमें भी काम हो रहा है। आगे जाके मैं आपको मोटरवे के मजीद ऐड करके दिखा दूंगा जहाँ पे मोटरवे की ट्रैफिक भी आप देख सकेंगे। फॉर द टाइम बीइंग अगर यहाँ पे development का आज इस स्पेस पे चल रही है development, अगर इसी पे कंटिन्यू रहती है तो कमिंग एक साल के अंदर अंदर यहाँ पे एटलीस्ट दो या तीन ब्लॉक्स ऐसे होंगे जो प्रॉपर शेप में आ जाएंगे, जैसे कि ओवरसीज़ वन में block A B C D आए थे 2019 के एंड तक और 2020 के शुरू तक, जैसे जिस शेप में वो ब्लॉक थे इस तरह यहाँ पे भी दो से तीन ब्लॉक या चार ब्लॉक प्लस माइनस जो भी होता है उतने ब्लॉक यहाँ पे इस शेप में आ जाएंगे। यानी कि वहाँ पे आपको प्रॉपर फील होगा, सड़कें बनी होंगी, गलियाँ बनी होंगी। तो आप अगर लेट से एक्सेस यानी जिन लोगों ने प्लॉट लिया है आज की डेट में वो यूट्यूब पे वीडियोस देखने के अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है साइट विजिट का, क्योंकि साइट पे मैं जहाँ पे तीन साल से जा रहा हूँ तो मेरे लिए जाना इतना मुश्किल है, तो आप लोगों के लिए जिस बंदे को साइट का आइडिया ही नहीं है उसके लिए जाना डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। अभी बैक साइड पे जो आप मोटरवे देख रहे हैं ये सारा पार्ट जो ये एम टू मोटरवे का है, तो अगर आप मोटरवे से खुद इटसेल्फ भी गुजरें तो आपको ये वाला पार्ट बड़ा क्लियर नजर आएगा। यानी यहाँ पे कटिंग और फिलिंग वाला काम प्लस ये वाइट वाले छोटे कमरे जो बने हुए हैं ये आपको बड़े क्लियर नजर आएंगे। इसका मतलब ये है कि ये वाला सारा area capital smart city officials ने ये लैंड एक्वायर कर ली है और इस लैंड पर कोई लिटिगेशन या ऐसा कोई मामला नहीं है। ये मोटरवे के साथ साथ आपको कुछ एक काफ़ी बड़ा पैच है लैंड का जो क्लियर नज़र आ रहा है। सैटेलाइट में मैंने आपको जो दिखाया उसमें जो अपडेटेड इमेजेस हैं सैटेलाइट की वो जुलाई की हैं, यानी उसके बाद कोई सैटेलाइट ने अभी तक इमेज अपडेट नहीं की। जब न्यू इमेजेस अपडेट होंगी सैटेलाइट की गूगल और सैटेलाइट पे तो आप उससे दोबारा, मैं भी इंशाल्लाह वीडियो नेक्स्ट वीडियो में जब बनाऊंगा इस साइट की तो मैं ट्राई करूँगा कि वो जो नेक्स्ट अपडेटेड इमेजेस हों वो ऐड कर पाऊँ। अभी आपको जो दोबारा एरिया नज़र आ रहा है ये सारा एरिया उस जो मेन एक मैंने रोड बीच में फ़र्क किया था उस रोड की बैक साइड का एरिया है, और इस रोड के साथ साथ जितना जहाँ पे कोई आबादी या कोई लिटिगेशन या कैसा मसला होता है वो बिल्कुल नहीं है। पहले अगर देखें ये वाला पैच तो सारा बिल्कुल ग्रीनरी थी, यानी फुल ग्रीन पैच था। अभी इसकी ब्राउनिंग का काम जो पहला स्टेप होता है, यानी अर्थ वर्क, ब्राउनिंग, ब्राउनिंग से मुराद ये होता है कि कटिंग और फिलिंग वाला काम जो है वो उसको स्टार्ट कर दिया गया है। बैकग्राउंड में दोबारा आप ओवरसीज़ टू से ओवरसीज़ वन ब्लॉक सी आपको नज़र आ रहा होगा और उसके साथ साथ सराउंडिंग जो एरिया है वो आप भी देख सकते हैं। और ये साइट ऑफिस है जहाँ पे आप अगर विजिट करते हैं स्मार्ट सिटी में तो ये साइट ऑफिस अगर मैं देख सकूँ ओवरसीज़ टू से काफ़ी डिस्टेंट है, लेकिन आपको आइडिया हो जाएगा। और राइट साइड पे जो डिप्रेशन आपको नजर आ रही है, डिप्रेशन के उस तरफ Executive Block बी है और ये जो बी के ऑपोजिट साइड पे आपको एक पार्क नजर आता है, वो वाला एरिया एग्जिस्ट करता है। Next is ask me series. तो सोलो फ्लाइट ने एक सवाल पूछा है कि when will get the K block possession, most probably in June और July 21। Number two, Harmony Park block latest development update. Harmony park block में जो अपार्टमेंट्स की जगह है वहाँ पे काम काफ़ी हद तक शुरू हो गया है और बाकी जो रेजिडेंशियल है उस पर काम अभी शुरू नहीं हुआ। लैंड की जो इनिशियल बेसिक काम होता है वो शायद शुरू हो गया हो, लेकिन वैसे उसका मुझे मैप ही नहीं पता, तो मुझे आइडिया नहीं है कहाँ कहाँ पे बन रहे हैं। Why C S C management is not install gas pipeline. Gas pipeline का जो कल आपने कमेंट में भी आंसर किया था इसका कि S N G P L की वेबसाइट पर जाकर देखें तो जब भी किसी भी सोसाइटी में गैस का एन ओ सी इशू होता है तो उसके बाद उस सोसाइटी में जो गैस की प्रोविज़न है वो 25 परसेंट आबादी के बाद होती है। तो जब गैस की प्रोविज़न होने लगेगी तो उससे पहले इंस्टॉलेशन इसकी हो जाएगी, जिसके आपको एक्स्ट्रा चार्जेस कुछ पे नहीं करने। बाकी थर्ड के development charges are very high. Development charges अभी ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुए, वैसे एक्सपेक्टेड वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हैं, तो ये डेफिनेटली बहुत से लोगों ने कंसर्न रेज किया कि ये हाई हैं, तो इसमें मैं आपको सेकंड करता हूँ। Next question is from Naeem Khan, yes sir which one is better option for investment, overseas two और प्राइम? ब्रदर ये बड़ा बहुत ज़्यादा लोगों ने सवाल पूछा था कि ओवरसीज़ टू ज़्यादा बेहतर है कि ओवरसीज़ प्राइम, तो बड़े सिंपल सा फार्मूला है। अभी आपने ओवरसीज़ टू की वीडियो देखी है तो ओवरसीज़ टू जो है वो ज़्यादा करीब है, ज़्यादा एडजस्टेंट है मोटरवे के, तो मोटरवे के साथ एडजस्टेंट होने पर डेफिनेटली वो इन्वेस्टमेंट के लिए ज़्यादा फेवरेट है, क्योंकि कल को उसे प्लॉट को डाइल्यूट करना आसान होगा कंपेयर टू किसी भी और ब्लॉक के। बाकी बात करें ओवरसीज़ प्राइम की, तो ओवरसीज़ प्राइम जो है वो लिविंग के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि एक हाइटेड है, जैसे लास्ट कल की वीडियो अगर आपने देखी हो तो उसमें मैंने वो पूरा ब्लॉक की सारी डायमेंशन एक्सप्लेन की थी, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा हाइटेड ब्लॉक है वो, और हाइटेड होने की वजह से उसका एडवांटेज ये मिलता है कि वो गोल्फ कोर्स के साथ एडजस्टेंट है, तो ये एक बहुत ज़्यादा ऑप्टिमल एक बात बन जाती है। और बाकी पचास फुट का रोड है, बाकी लेक के साथ है और गोल्फ कोर्स के साथ है, गेट वन गेट टू के दरमियान में है, सेपरेट गेट है, तीन सौ फुट रोड है मेन, तो वो बातें काफ़ी ज़्यादा उसको प्राइम बनाती हैं for living point of view. Investment point of view से डेफिनेटली फिर ओवरसीज़ टू जो है वो मोटरवे के नज़दीक है। वैसे इन्वेस्टमेंट के लिए वो भी बुरा नहीं है, क्योंकि वो जो ब्लॉक है एक तो हाइटेड है, अच्छा है, गोल्फ कोर्स के साथ है, और रिंग रोड से तकरीबन वन पॉइंट थ्री किलोमीटर का फासला as per the official map of ring road interchange, जो मेरा शरीफ इंटरचेंज है उससे 1.3 किलोमीटर का गैप है, तो वो उस लिहाज से बहुत अच्छा है। Next question is from Mughis Naqvi and sir Rizwan भाई, अगर पोजेशन टू इयर्स पहले दे दें तो क्या पोजेशन के टाइम जो इंस्टॉलमेंट्स रहती होंगी दो साल की वो भी उस टाइम पे पे करनी होंगी जब पोजेशन मिलेगा, और वो अपने टाइम के हिसाब से होंगी, पे करना होंगी? और सेकंड पूछते हैं कि जब पोजेशन देंगे तो development चार्जेस भी उसके फ़ौरन बाद से देना होंगे या इंस्टॉलमेंट्स कंप्लीट होंगी फिर उसके बाद एक साल में देना होंगे? एक्चुअली बहुत अच्छा सवाल है और बहुत सारे लोगों को ये कंसर्न होगा कि जब पोजेशन डेफिनेटली बजाय इसके साढ़े तीन साल का पेमेंट प्लान है, पोजीशन आपको डेढ़ साल में मिल जाएगा, तो उसके बाद क्या होगा? तो उसका बेनिफिट लोगों को ये होगा कि आपने जो रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट्स हैं, आप रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान को कंपेयर कर लें तो वहाँ पे जिन लोगों को तीन तीन साल के पेमेंट प्लान पे प्लॉट लिए थे, डेढ़ डेढ़ साल में उनके प्लॉट रेडी हो गए, उन्होंने डेढ़ डेढ़ साल घर बनाने के साथ साथ पे किए, तो उस पर आपकी वो टाइम फ्रेम की जो लिमिट है वो नहीं है, यानी कि आपने पोजेशन के वक्त सिर्फ वही पेमेंट क्लियर करनी है जो आपकी इंस्टॉलमेंट ड्यू है। फॉर एग्जाम्पल OVERSEAS DISTRICT 1 में ब्लॉक ए में पोजेशन अभी आ रहा है इस दिसंबर में, तो ब्लॉक ए में इन्होंने सोसाइटी ने रिक्वायरमेंट रखी है कि नवंबर 2020 तक, यानी कि नेक्स्ट मंथ के एंड तक किसी किसी भी इंडिविजुअल की कोई इंस्टॉलमेंट ड्यू है तो वो क्लियर करे तो पोजेशन के अप्लाई कर सकता है। और जो बाकी जिनकी मतलब वो पोजेशन से ऊपर पे करने वाली जो नेक्स्ट रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट है वो अपने ड्यू टाइम पे होंगी। रही बात development चार्ज की, तो development चार्जेस के लिए अभी कुछ कंफर्म नहीं कहा जा सकता। बहरहाल ऐसे आमतौर पर होता ही है कि development चार्जेस, आम रूटीन ये होती है सोसाइटीज़ की, development चार्जेस जो होते हैं वो पोजेशन के बाद जब तीन साल का टाइम फ्रेम या साढ़े तीन साल का टाइम फ्रेम पूरा हो जाता है उसके बाद पे करना होता है। लेकिन development चार्जेस के बारे में अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है। जब मुझे कंफर्म होगा तो डेफिनेटली उस पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। So viewers, this was it from today. ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो में ट्राई किया कि मैं OVERSEAS DISTRICT 2 को अच्छी तरीके से मतलब एक्सप्लेन करने की कोशिश कर सकूं। OVERSEAS DISTRICT 2 EXECUTIVE 2 plus जो मेन फोर हंड्रेड फीट रोड बन रहा है, इस वक्त आपकी फुटेज उसकी स्क्रीन पर देख भी रहे हैं कि मोटरवे के साथ साथ जितना एरिया है, मैं नहीं कहता कि उस पर बहुत रातों रात सारा काम हो जाएगा या एक हफ्ते में काम हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो बहुत बड़ा पैच है लैंड का, तो उसमें डेवलप होने भी उसको उतना बड़ा टाइम चाहिए। तो जब वो development उसकी अपडेट्स इंशाल्लाह मैं अभी ये वीडियो बनाई है, आने वाले दिनों में जब भी मुझे मौका मिला मैं OVERSEAS DISTRICT 2 EXECUTIVE 2 और प्लस इसकी बैलेटिंग के बाद जब मैप आ जाएगा तो मेरे लिए भी काफ़ी आसान हो जाएगा कि मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊँगा कि ये कौन सा ब्लॉक है और उसमें किस साइज़ के प्लॉट है, इसके नॉर्थ पे क्या है, साउथ पे क्या है, ईस्ट पे क्या है, वेस्ट में क्या है, हर एक चीज़ आपको डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा क्लियर होगी। So viewers, this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।